जय हिंद दोस्तों, master_ji_info चैनल पर आप सबों का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं assam rifles की जो नई रिक्वायरमेंट आई है दोस्तों, 2023 की सबसे बड़ी भर्ती assam rifles की आ चुकी है दोस्तों। अलग-अलग पदों की ये वैकेंसी आई है। बात करें दोस्तों की पोस्ट की तो टोटल न-, पंचानवे पोस्ट के लिए ये वैकेंसी आई है। लेटेस्ट रिक्वायरमेंट है दोस्तों। तो देखते हैं इसको कैसे कैसे अप्लाई करना है, क्या रिक्वायरमेंट है, क्या इसमें जो है दोस्तों क्या आप पास हो ताकि अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर assam rifles रिक्वायरमेंट 2023। उसके बाद देख सकते हैं Assam rifles article name Assam rifles requirement 2023, article type latest requirement, पंचानवे पोस्ट के लिए आया है। और अप्लाई जो स्टार्ट लास्ट अप्लाई डेट जो है दोस्तों यह 22 जनवरी 2023 को है। लास्ट अप्लाई डेट 22 जनवरी 2023 को है। इसका अप्लाई डेट के भी बारे में जानेंगे दोस्तों। इससे पहले देख सकते हैं एक ऑफिशियल वेब, वेबसाइट है assam rifles dot G O V dot in पर ही जाकर आप अप्लाई करें दोस्तों, ठीक है। ऐसे मैं ऑफिशियल जो इसका वेबसाइट है अप्लाई लिंक आपको दे दूंगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें दोस्तों तो इंपॉर्टेंट डेट में Assam rifles apply start date जो है वो 27 दिसंबर 2022 को है। 27 दिसंबर 2022 से आप assam rifles के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट अप्लाई डेट जो है 22 जनवरी 2023 को है। टोटल लगभग एक मंथ का टोटल आपको टाइम मिला है अप्लाई करने के लिए, तो जल्दी से आप अप्लाई कर दें। नेक्स्ट है दोस्तों कि assam rifles रैली डेट जो है 11 फरवरी 2023 को है। एज लिमिट की बात करें दोस्तों तो एज जो लिमिट है 1/1/2023 के रिकॉर्डिंग है कि assam rifles के मिनिमम एज जो होना चाहिए 18 वर्ष होना चाहिए और Assam rifles apply last date 23 से 25 ईयर्स तक लगभग होना चाहिए, ठीक है, अधिकतम 23 से 25। और एज रिलैक्स के लिए इसका नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम चैनल पर दे देंगे दोस्तों, वहां से आप देख लीजिएगा। देख नेक्स्ट है Assam rifles, rifles requirement 2023 vacancy details, कौन कौन से पोस्ट के लिए कितने रिक्वायरमेंट आए हैं। तो राइफल जीडी मैन के लिए मेल और फीमेल दोनों के लिए ये वैकेंसी दोस्तों, तो 81 total post rifle GD man के लिए आए हैं। वहीं हवलदार clerk के लिए जो मेल और फीमेल दोनों में है दोस्तों, टोटल एक पोस्ट के लिए आया है। वहीं वारंट ऑफिसर आरएम की जो वैकेंसी मेल के लिए आई है दोस्तों वह टोटल एक पोस्ट है। वहीं वारंट ऑफिसर ड्राफ्टमैन की जो वैकेंसी मेल के लिए है वह टोटल एक पोस्ट है। अन्य जो पोस्ट है दोस्तों उसको भी हम लोग देख लेते हैं। राइफल एर्मरोन मेल के लिए जो वैकेंसी आई है उस वैकेंसी की संख्या एक है लगभग, और सभी वैकेंसी जो है दोस्तों वहाँ एक है। वहीं राइफल्स राइफलमैन बीबी जो है टोटल वैकेंसी 2 है। राइफलमैन क्राफ्ट जो है इसकी वैकेंसी 1 है मेल में। राइफलमैन कुक की अगर वैकेंसी बात करें तो 4 वैकेंसी है। राइफलमैन सफारी, सफाई की बात करें तो टोटल 1 वैकेंसी है। इस तरह से टोटल वैकेंसी की बात करें दोस्तों तो टोटल वैकेंसी यहाँ पर हो जाती है जो नई रिक्वायरमेंट आई है उसकी संख्या 95 टोटल वैकेंसी है। नेक्स्ट है assam rifles रिक्वायरमेंट एलिजिबिलिटी क्या सब है, आप कौन सा चीज़ पास हो ताकि आप राइफलमैन अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो नीचे डिटेल्स लिखा हुआ है कि assam rifles requirement 2023 qualification details. Rifle GD के लिए आप कम से कम टेंथ पास हो फ्रॉम कोई भी आप बोर्ड से अगर आप टेंथ पास हो तो राइफलमैन जीडी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा पोस्ट जो है दोस्तों राइफल जीडी के लिए ही आया है। नेक्स्ट है दोस्तों कि हवलदार clerk के लिए, हवलदार clerk अगर आपको भरना है दोस्तों तो इंटर आप पास होना चाहिए, ठीक है, टेन प्लस टू आप पास होना चाहिए, ठीक है। और आप किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर टेन प्लस टू पास हैं तो आप हवलदार clerk के लिए भर सकते हैं। बात करें इसमें स्किल टेस्ट भी normal normals of computer English with minimum speed पैंतीस वर्ड, आपको पैंतीस वर्ड की टाइपिंग स्पीड भी इसमें होनी चाहिए। और उसके बाद आप प्लस टू अगर पास हैं तो हवलदार clerk के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं दोस्तों, हवलदार clerk आप भर सकते हैं। नेक्स्ट है warrant officer RM. Warrant officer RM के लिए आप टेंथ पास हों किसी भी यूनिवर्सिटी से, उसके बाद आपको डिप्लोमा रेडियो या टेलीविज़न टेक्नोलॉजी से होनी चाहिए, तब आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स या telecommunication of computer of electric and mechanical engineering, आप किसी से भी अगर आप डिप्लोमा किए हो और टेंथ पास हो तो वारंट ऑफिसर आरएम की भर्ती पर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों warrant officer draughtsman. Warrant officer draughtsman के लिए कम से कम आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए दोस्तों किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो वारंट ऑफिसर ड्राफ्टमैन के लिए आप भर सकते हैं। उसके बाद आपको दो, जो है दोस्तों तीन ईयर का डिप्लोमा आपसे यहाँ पर मांगा जाएगा वारंट ऑफिसर के लिए, ठीक है। राइफलमैन आर्मरॉन के लिए टेंथ पास फ्रॉम किसी भी आप यूनिवर्सिटी से अगर टेंथ पास हो तो आप राइफलमैन आर्मरॉन भर सकते हैं। राइफलमैन नर्सिंग असिस्टेंट की बात करें दोस्तों तो राइफलमैन नर्सिंग असिस्टेंट में कम से कम आप टेंथ पास हो, उसके बाद आप इंग्लिश, मैथमेटिक्स, साइंस और रिकॉर्डिंग बोर्ड, यानी कि आपको कम से कम इंग्लिश के बारे में और मैथ आपके सब्जेक्ट में शामिल हो दोस्तों, ठीक है। तो राइफलमैन नर्सिंग असिस्टेंट आप भर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है rifleman barber, craft, cook, washerman, सफाई, ये सब अगर आपको भरना है दोस्तों, टोटल इसके भी एक एक करके पोस्ट आया है दोस्तों, तो उसके लिए कम से कम आपको टेंथ पास होना चाहिए। आप किसी भी गवर्नमेंट स्कूल से अगर या प्राइवेट स्कूल से आप टेंथ पास हैं दोस्तों तो इस तरह का जो है फॉर्म आप भर सकते हैं, राइफलमैन बार्बर, क्राफ्ट, कुक और वाशरमैन और सफाई, ठीक है। तो ये सब जो थे क्वालिफिकेशन थी, आपने क्वालिफिकेशन देख लिया दोस्तों। किसी भी क्वालिफिकेशन में आपको कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स के कमेंट बॉक्स करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों PST PET for Assam rifles requirement 2023। Height इसमें कितना होना चाहिए, तो assam rifles भरने के लिए कम से कम आपको हाइट जो चाहिए एक सत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए फॉर मेल, मेल के लिए एक सत्तर सेंटीमीटर, वहीं फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। हाइट की बात करें तो एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर जो है दोस्तों ये हाइट एस सी एस टी के लिए है। वहीं बात करें फॉर एस मेल के लिए, ये मेल के लिए है। वहीं फीमेल की बात करें तो 150 सेंटीमीटर है एसटी के लिए। चेस्ट की बात करें तो 80 से 85 सेंटीमीटर होनी चाहिए। वहीं चेस्ट एसटी की बात करें तो 76 से 81 सेंटीमीटर होनी चाहिए। बात करें दोस्तों फॉर मेल कैंडिडेट के लिए दौड़ की बात करें तो 5 किलोमीटर आपको दौड़ना है, वो 24 मिनट में, 24 मिनट में 5 किलोमीटर आपको दौड़ना है दोस्तों। तो काफ़ी इजी लगभग हो जाता है दौड़ने के लिए अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो। फीमेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर दौड़ना है दोस्तों, क्वालिफाई विथ 8.30 मिनट में आपको यह 1.6 किलोमीटर दौड़ना है, ठीक है। assam rifles requirement selection process क्या है? सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहले रिटन टेस्ट होगा दोस्तों, ठीक है। रिटन टेस्ट पर अगर आप पास कर जाते हैं तो ट्रेड, ट्रेड यानी कि स्किल टेस्ट होगा। उसके बाद टेक्निकल जो ट्रेडमैन के लिए भरे हैं तो वो सब टेस्ट होंगे दोस्तों। उसके बाद देख सकते हैं आपके जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बारे में पूछा जाएगा, ठीक है। इसी तरह आपका अप्लाई आप कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट लिंक की बात करें तो आपको इंपॉर्टेंट लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। अगर आप इसका एप्लीकेशन का जो है ये ऑफिशियल नोटिस देखना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम चैनल पर क्लिक कर सकते हैं और इसका अप्लाई करने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा दोस्तों। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़कर आप हमसे सवाल जवाब कर सकते हैं दोस्तों। आशा करता हूं कि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो पर। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।